Noor-e-Ramzan की प्रस्तुत करता हैं Sana Ahmed, Borough six chairperson and councillor ward number 62, Sufi Palace restaurant and caterer, 113 MG road, Kolkata 7। Ajmal Siddiqui, renowned businessman and state secretary, West Bengal Trinamool Congress minority cell. Ikhlaq Ahmed, ex councillor, ward number 43। Barkat Ali trading company, fruit merchant, exporter, importer and order supplier. Azhar Iqbal, president, ward number 61, Trinamool youth Congress. Shams Iqbal, councillor, ward number 134, Kolkata municipal corporation. Nafees Ahmed, entrepreneur and CEO, Golden Gate Group. Mohammad Riyazuddin Arman Mandal, councillor, Titagarh municipality, ward number 4। Athar Shafi, social activist. Bilal Hasan, social activist and president, Bazme Shahri Nishat. Zulkarnain Ali, founder and president, Jazba welfare foundation. Mohammad Jamaluddin, NRI textile businessman. Nadeem Ahmed Khan, philanthropist, social activist.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप सबका Halaat-e-Bengal के इस ख़ास एपिसोड, ख़ास शो Noor-e-Ramzan में खैर मकदम है। हम लोग दो Ramzan पार कर चुके हैं, हम लोग तीसरे Ramzan में जा रहे हैं। इस वक्त हमारे सामने कारी हज़रत मोहम्मद सुल्तान हुसैन अशरफ़ी साहब है। हज़रत, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। हम चाहेंगे हमारे इस शो से पहले एक आयत करीमा से इसकी शुरुआत करें।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादा हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल-मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ अल-अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम।
नाज़रीन, इस वक्त हमारे सामने है मोहम्मद वसीम ख़ां अशरफ़ी, मौलाना Hazrat Moulana Wasim Khan Ashrafi, जो कि ख़तीब इमाम है मस्जिद महबूब रहमानी पंजाबी पाड़ा पाक सर्कस के। हज़रत, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया।
शुक्रिया।
हज़रत, हम ये जानना चाहेंगे कि Ramzan का पहला अशरा चल रहा है, पहला अशरा जिसे रहमत का अशरा कहा जाता है, तो इसकी तशरीह ज़रा हमें हमारे नाज़रीन के लिए ज़रा फरमाएं हज़रत।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु लिअहलिहा, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। Ramzan शरीफ का महीना बाअज़मत व बाबरकत महीना है। यह रहमत व नूर का महीना है। ये महीना की बेशुमार हदीसों में फ़ज़ीलतें आई है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत को इब्तिदाए साल से जन्नत को सजाया जाता है। Ramzan शरीफ ये वो महीना है जिसमें बंदा हर लम्हा इबादत ही इबादत में रहता है। दिन में रोज़ा रखता है वो इबादत, रोज़ा की हालत में सोता है वो सोना इबादत, इफ्तारी किया इफ्तार इबादत, नमाज़ तरावीह पढ़ा, तरावीह इबादत, फिर नमाज़ तरावीह के बाद वो सोता है सहरी के इंतज़ार में, तो वो सहरी के इंतज़ार करना भी इबादत है। Ramzan शरीफ के महीने को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने तीन अशरे में तब्दील फरमाया, इरशाद फरमाया है।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी।
नबी ने इरशाद फरमाया, अव्वलहु रहमतुन व औसतहु मग़फ़िरतुन व आखिरुहु इत्कुम मिनन नीरान।
सल्लल्लाहु
Ramzan शरीफ का पहला दस दिन रहमत ही रहमत है, बीच का दस दिन मग़फ़िरत ही मग़फ़िरत है, व आखिरुहु इत्कुम मिनन नीरान। Ramzan शरीफ का आखिरी दस दिन, इक्कीसवीं शब से लेकर आखिरी दस दिन, वो निजात आग से, जहन्नमियों से निजात का अशरा है। ये रोज़ा एक ऐसी इबादत है कि जो रोज़ा सिर्फ उम्मत मोहम्मदिया ही पे नहीं, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर उम्मत मोहम्मदिया तक हर नबी और हर नबी की उम्मती पे अल्लाह ने रोज़ा फ़र्ज़ करार दिया। जैसा कि कुरान शरीफ में अल्लाह इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए ईमान वालो, तुम पे रोज़ा फ़र्ज़ करार दिया गया जैसा कि तुमसे पहले वालों पे रोज़ा रोज़ा फ़र्ज़ करार दिया गया है। यही वजह है तो उलमा कहते हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मती पे हर महीना का तीन रोज़ा फ़र्ज़ था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दिन रोज़ा रखते थे और दो दिन इफ्तार किया करते थे। और ये रोज़ा और रोज़ा में ख़ास सहरी सहरी का भी बहुत एहतमाम किया गया है। बहर कैफ़ हमें चाहिए कि हम Ramzan शरीफ की इज़्ज़त, ताज़ीम, तौक़ीर करें और इसमें अच्छा से इबादत व रियाज़त करें। Ramzan शरीफ के ताल्लुक़ से मौला अली दामाद रसूल समन, खैबर शिकन, अबुल हसन, हसनैन करीमैन के वालिद, खातून जन्नत के शौहर नामदार हज़रत अली रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, अगर अल्लाह तआला को उम्मत मोहम्मदिया पे यकबारगी अज़ाब देना मकसूद होता तो अल्लाह इस उम्मत मोहम्मदिया को Ramzan शरीफ जैसा अज़ीम महीना अता नहीं फरमाता और कुरान शरीफ का सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद भी अता नहीं फरमाता।
सल्लल्लाहु
तो ये Ramzan बहुत ही बाअज़मत व बाबरकत महीना है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये हदीस शुअबुल ईमान में भी है। नबी इरशाद फरमाते हैं, अगर मेरी उम्मतियों को Ramzan शरीफ के महीना के ताल्लुक़ से पता हो जाता तो मेरी उम्मती अल्लाह की बारगाह में दुआ करती कि अल्लाह पूरे साल को Ramzan ही Ramzan बना दे। तो Ramzan बहुत ही बाअज़मत व बाबरकत महीना है।
और इस महीने में जहाँ हम रोज़ा रखते हैं वही हमें कुरान शरीफ की तिलावत भी करनी चाहिए। लेकिन मैं अपने कौम से अर्ज़ करूँगा कि आप कुरान शरीफ ऐसे तो हमेशा रोज़ाना पढ़ें, लेकिन Ramzan शरीफ में बिलखुसूस कुरान शरीफ की तिलावतें करें। अगर हो सके तो कुरान शरीफ की रोज़ाना एक आयत, दो आयत तर्जुमा के साथ पढ़ें, ताकि आपको पता चले कि आपका रब अपनी मुक़द्दस किताब में आपसे क्या फरमा रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हज़रत मोहम्मद मौलाना मोहम्मद वसीम असगर ख़ान साहब, जो कि इमाम ख़तीब है मस्जिद महबूब रहमानी पंज, पंजाबी पाड़ा। हज़रत आपने बहुत ही आ, कम वक्त में बहुत ही बेहतरीन और मुदल्लल अंदाज़ में हमें ये बताया कि Ramzan शरीफ की पहले अशरा अशरा रहमत की क्या तशरीह है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, फिर मिलेंगे हम ब्रेक के बाद।
NoorE-Ramzan की प्रस्तुत करता हैं Sana Ahmed, Borough six chairperson and councillor ward number 62, Sufi Palace restaurant and caterer, 113 MG Road, Kolkata 7। Ajmal Siddiqui, renowned businessman and state secretary, West Bengal Trinamool Congress minority cell. Ikhlaq Ahmed, ex councillor, ward number 43। Barkat Ali trading company, fruit merchant, exporter, importer and order supplier. Azhar Iqbal, president, ward number 61, Trinamool youth Congress. Shams Iqbal, councillor, ward number 134, Kolkata municipal corporation. Nafees Ahmed, entrepreneur and CEO, Golden Gate Group. Mohammad Riyazuddin Arman Mandal, councillor, Titagarh municipality, ward number 4। Athar Shafi, social activist. Bilal Hasan, social activist and president, Bazme Shahri Nishat. Zulkarnain Ali, founder and president, Jazba welfare foundation. Mohammad Jamaluddin, NRI textile businessman. Nadeem Ahmed Khan, philanthropist, social activist.
नाज़रीन, आप सबका ब्रेक के बाद खैर मकदम में मैं आपका होस्ट अशफाक और मेरे सामने हज़रत मौलाना मोहम्मद वसीम असगर ख़ान बने हुए हैं। हज़रत तो ये बताया कि ये रहमतों का महीना है, इबादतों का महीना है, लोग नमाज़ें पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, तमाम तरह की इबादतें करते हैं। मस्जिदों में हम लोग देखते हैं अक्सर औकात बहुत सारे लोग जो शायद किसी तकलीफ़ में या किसी बी, बीमारी के कारण मस्जिदों में टेबल चेयर के साथ नमाज़ पढ़ते हैं। इसकी इसकी क्या हकीकत ज़रा आप रोशनी फरमा दें।
नमाज,
जी।
पंचवक्ती नमाज तो फ़र्ज़ ऐन है, और उन नमाज में क़याम फ़र्ज़ है।
जी। जी।
अब जो लोग बगैर उज़्र शरई के बैठ के फ़र्ज़ नमाज का क़याम करते हैं या कुर्सी पे नमाज़ पढ़ते हैं, उनकी अव्वलन नमाज होती ही नहीं है, क्योंकि नमाज में क़याम फ़र्ज़ है। अब बात क्या है, अगर अगर मजबूरी है हमें, मसलन हम खड़ा नहीं हो सकते हैं ज़्यादा देरी, या बैठने में, ज़मीन पे बैठने में दिक्कत होती है, उसके ताल्लुक से उलमाए किराम कहते हैं और मसाइल शरइया है, जो खड़ा नहीं हो सकते हैं वो अव्वलन ज़मीन पे बैठने की कोशिश करे, ज़मीन पे बैठ के नमाज़ पढ़ें।
सजदा। जी।
अगर ज़मीन पे भी बैठने में दिक्कत हो रही है तो फिर वो उज़्र शरई के तहत कुर्सी पे बैठ के नमाज़ पढ़ सकते हैं, नंबर एक। लेकिन हमारे यहाँ होता क्या है कि आदमी अक्सर बेशतर बाज़ार वगैरह चलते हैं, बाहर में चल फिर सही करते हैं, अब मस्जिद में आते हैं, अब वो कुर्सी लेके बैठ जाते हैं, तो उन्हें मालूम होना चाहिए फ़र्ज़ नमाज में क़याम फ़र्ज़ है, तो फ़र्ज़ नमाज में अगर कोई एक आयत के मिक़दार भी खड़ा हो सकता है, मसलन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इतना भी अगर वो खड़ा हो सकता है तो फ़र्ज़ नमाज में वो इतना खड़ा हो जाए, फिर उसके बाद वो चक्कर आने का अंदेशा है तो वो बैठ जाए, ये है। अब उसके अलावा जो नवाफिल हैं या सुन्नत गैर मुक़द्दा वगैरह है, तो वो अगर कोई मजबूरी है तो वो नवाफिल तो ऐसे ही बैठ के पढ़ सकते हैं, और अगर मजबूरी है तो आप फ़र्ज़ नमाज भी बैठ के पढ़ सकते हैं,
ज़ईफ़ आदमी है, अगर बूढ़े हैं,
अगर ज़ईफ़ आदमी है, अगर वो इतने ज़ईफ़ हैं तो खड़े होने में गिरने का खौफ है, तो शरीयत ने तो ये भी कहता है अगर वो दीवार के किनारे हैं या कुछ है तो थोड़ा ठेक लगा के फ़र्ज़ नमाज पढ़ सकते हैं। अगर वैसा भी नहीं है तो तो वो बैठ के पढ़े ज़मीन पे। अगर ज़मीन पे बैठने में दिक्कत है तो फिर वो कुर्सी पे पढ़ सकते हैं। लेकिन मस्जिद में अगर ऐसा ही माहौल रहे तो न जाने कितनी कुर्सियाँ आ जाएंगी, और कुर्सी पे बैठ के लोग नमाज़ पढ़ते हैं तो उससे एक अना की बू आती है, तकब्बुर की बू आती है, अब बहुत कुछ इसमें ये दिखावा भी आ सकता है। इस वक्त इससे गुरेज करना बेहतर है।
लेकिन कोई वाकई जिसको चलने फिरने में या बैठने में तकलीफ
नहीं तो वो कुर्सी पे नमाज़ पढ़ सकते हैं, उसके लिए कोई हर्ज नहीं है, शरीयत में इजाज़त है उसकी।
हज़रत एक एक और सवाल की नमाज की इस Ramzan मुबारक की एक सबसे मखसूस नमाज जो हम लोग ईशा के बाद पढ़ते, नमाज तरावी, जो हम लोग दो दो रकात करके पढ़ते हैं, बीस रकात अदा करते हैं, अगर कोई इसको एक दिन अगर मिस कर जाता है, अगर किसी का कोई ऐसा काम पड़ जाता है या किसी कारण वो एक दिन तरावी की नमाज़ अपने मस्जिद में जहाँ वो पढ़ता है वो नहीं जा पाते, तो वैसी सूरत में वो कैसे अदा करेंगे?
अगर तरावी की नमाज़ वो मस्जिद में जमात से नहीं पढ़ सका है और तरावी की नमाज़ का वक्त है यानी ख़त्म सहरी सुबह सादिक से पहले, तो वो घरों में तन्हा दो दो रकत करके घर में नमाज़ पढ़ सकता है।
जी। जी। अच्छा।
अगर उस दिन की नमाज़ गुजर चुकी है तो जी हाँ, बीस रकत ही पढ़ना है, बीस रकत ही सुन्नत मुअक्कदा है।
बीस रकात ही पढ़ना है।
और बुज़ुर्गों का तरीका, सहाबा किराम, अइम्मा दीन का इज्तिमा है बीस रकात है। और आज भी मक्कतुल मुकर्रमा में बीस रकात तरावीह की नमाज़ होती है।
हज़रत, ये जो नमाज़ है, नमाज़ तरावी दो दो रकात करके पढ़ी जाती है, अगर कोई चार रकात एक साथ पढ़े तो?
जी हाँ, नमाज़ तरावीह दो दो रकत करके पढ़ी जाती है। अगर कोई चार रकत करके नमाज़ तरावीह पढ़ना चाहता है तो तरावीह की नमाज़ में दो रकत पे बैठना उसको ज़रूरी है। वो दूसरी रकत पे बैठेगा, अत्तहियात पढ़ेगा, दरूद इब्राहिमी, दुआई मासूरा पढ़ेगा, सिर्फ सलाम नहीं फेंकेगा। अगर फिर वो तीसरी रकत के लिए खड़ा हो गया तो सना पढ़े और तीसरी चौथी रकत पढ़ने के बाद वो अत्तहियात वगैरह पढ़ के सलाम फेंक के नमाज़ हो जाएगी। अगर वो दूसरी रकत में नहीं बैठा है, खड़ा हो गया है, तो फिर तीसरी रकत के सजदा से पहले अगर उसको याद आ गया है तो वो मतलब बैठ जाए और सजदा सहू कर ले, नमाज़ हो जाएगी, वरना नमाज़ नहीं होगी।
बहुत शुक्रिया। हमारे कारीन का एक मैसेज में आया था आज ही कि उन्होंने गलती से ब्रश कर लिया है, सुबह सो के उठे और उन्होंने गलती से ब्रश कर लिया है, क्या उन्होंने पूछा क्या रोज़ा रहेगा या नहीं रहेगा, ये बताएं ज़रा।
ब्रश अगर उस उन्होंने खाली ब्रश किया है तो फिर रोज़ा में कोई फ़र्क नहीं है, हो जाएगा, लेकिन उससे भी परहेज़ करना चाहिए क्योंकि खून वगैरह या कुछ अंदर जाने का अंदेशा है, उससे बचना।
अच्छा, ब्रश से Ramzan मतलब रोज़े की हालत में ब्रश क्यों नहीं हो सकता? ये एक सवाल का जवाब मैं मैं भी इसका मतमन्नी हूँ इसका जवाब चाहने का।
क्योंकि रोज़ा में हाँ, तो उसको मना किया गया है अव्वलन, क्योंकि उसके अज्जा वगैरह बहुत ये होते हैं और पानी में मिल के अंदर जाने का ख़दशा है, फिर रोज़ा टूट भी जाए।
टूथपेस्ट से ब्रश, जी, क्या इसमें एक जायका होता है उस कारण से क्या है?
जी हाँ, जी हाँ, ये सब वजह से मना किया गया है। अंदर जाने का भी ख़दशा है, इससे रोज़ा भी टूट सकता है। ऐसे तो रोज़ा मकरूह होता है, ये सबसे परहेज़ करना चाहिए। एक रोज़ा एक आदाब रोज़ा, तो आदाब रोज़ा का हमेशा ख्याल रखना चाहिए। इस्लाम में आदाब का बहुत ज़्यादा अहम अहमियत दिया गया है।
एक आइडियल रोज़ादार आप किस शख्स को मानेंगे?
देखिए, रोज़ा तो है,
क्योंकि रोज़ा के साथ इंसान अपना कारोबार अंजाम देते हैं, काम करते हैं, कहीं ना कहीं लोगों को कारोबारों में जिस दौर में हम लोग रह रहे हैं कहीं ना कहीं झूठ सच का सहारा ले, लेना पड़ता है।
देखिए,
तो वैसे में एक इंसान अपने रोज़े को कैसे बचाए? ये सब
इस्लाम में तो झूठ मना है, शरीर तो मतलब कुरान शरीफ से मना है, झूठ बोलना ही नहीं चाहिए।
जी
हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और जिस हदीस का मफ़हूम इन्न सिद्क़ यहदी इलल बिर्र अल-बिर्रु यहदी इलल जन्ना इन्नल किज़्बा यहदी इलल फुजूर अल फुजूर यहदी इलल जहीम, कि सच नेकी की हिदायत देती है और नेकी जन्नत में लेके जाती है, झूठ बुराई की तरफ लेके जाती है और बुराई जहन्नम की तरफ लेके जाती है।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
झूठ एक इंसान मोमिन को तो कभी भी नहीं बोलना चाहिए। Ramzan शरीफ में तो ऐसे ही झूठ नहीं बोलना चाहिए, खा वो कारोबार हो या कोई भी हो, कहीं भी झूठ की इजाज़त शरीयत नहीं देती है। क्योंकि आज सिर्फ हम ही कारोबार नहीं करते हैं, हमारे असलाफ ने भी कारोबार किया है, बुज़ुर्गान दीन कारोबारी थे, सहाबा किराम थे, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा बहुत बड़े ताजिर थे, लेकिन कहाँ कभी झूठ बोले।
बेशक बेशक।
झूठ नहीं बोलना चाहिए हमें।
लेकिन बहुत से लोग Ramzan में रहकर भी झूठ होती है, झूठ छोड़ ही दीजिए, मारपीट, गाली गलौज,
इस्लाम इसकी कभी भी इजाज़त नहीं देता है। मारपीट, गाली गलौज, किसी को मारना या किसी को कत्ल करना या किसी को ये करना, शरीयत में ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। इस्लाम सुलह रहमी का हुक्म देता है, क़त्अ ताल्लुक़ का नहीं। इस्लाम तो ये कहता है कुरान, मन क़तल नफ्सम बग़ैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्दि फ़कअन्नमा क़तलन नास जमीआ। मारपीट के ताल्लुक़ से तो इस्लाम कहता है जिसने किसी भी एक इंसान का नाहक कत्ल किया तो उसने गोया पूरी इंसानियत को कत्ल किया। और वमन अहयाहा फ़कअन्नमा अहयन नास जमीआ, जिसने एक इंसान को बचा लिया उसने पूरी इंसानियत को बचा लिया है। वैसे मारपीट की, कत्ल व गारत की इस्लाम में इजाज़त नहीं है। और गाली गुरज ये भी अच्छी चीज़ नहीं है। आया है आप अपना अखलाक अच्छा करें, अपना किरदार अच्छा करें, अपनी ज़बान अच्छी करें, ताकि आपके लिए कोई दुनियादार नहीं, मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़िंदगी ही आपके लिए कामयाबी की अमानत ज़मानत है।
हज़रत हम चाहेंगे जाने से पहले आप हमारे Halaat-e-Bengal के जो क़ारीन हैं न्यूज़ टैग इंडिया के, उसको इससे Noor-e-Ramzan प्रोग्राम के ताल्लुक से आप क्या पैगाम देंगे हज़रत?
मैं तो ये कहूँगा कि Halaat-e-Bengal के तमाम अराकीन, मेम्बरान, मुहाफ़िज़ीन काबिल सताइश व मुबारकबाद हैं कि वो माह Ramzan शरीफ में Noor-e-Ramzan चैनल चला के आए कौम को बताते हैं कि ये Ramzan शरीफ बहुत ही बाअज़मत व बाबरकत महीना है, तुम इधर खेल कूद आ, ये क्रिकेट वगैरह में मत रहो, बल्कि तुम्हें वक्त मिले तो अपने चैनल पे कुछ देर के Ramzan शरीफ के ताल्लुक़ से सुनो, सीखो। आ, ये बहुत ही मुबारकबाद के लायक है। नबी ने इरशाद फरमाया, खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, जिसने तो लोगों में सबसे अच्छा वो है जिससे लोग नफ़ा हासिल करें। तो ये अशफाक साहब इसके पूरे चैनल वाले काबिल मुबारकबाद हैं।
परवेज़ साहब,
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शबाना रोज़ इनको दीनी, समाजी, मिल्ली, सियासी, कौमी खिदमत की तौफ़ीक़ रफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन बिजाहि ताहा व यासीन।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हज़रत मोहम्मद हज़रत मौलाना मोहम्मद वसीम असगर असगर ख़ान साहब, जो कि ख़तीब इमाम थे है मस्जिद महबूब रहमानी पाक सर्कस पंजाबी पाड़ा। हज़रत आपने वक्त दिया और आपने बहुत ही कम वक्त में नमाज के ताल्लुक से और इबादत के ताल्लुक से जो हम लोग की लाइफ में बहुत सारी आम गलतियाँ होती है जिसको आपने बहुत बेहतरीन अंदाज से बताया। उम्मीद करते हैं नाज़रीन कि आप इनकी बातों को गौर से आपने सुना होगा और इनसे आपने फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। बने रहे हमारे साथ, फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड में एक नए आलिम दीन के साथ। आप सभी देखते रहे Halaat-e-Bengal न्यूज़ टैग इंडिया।